जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को बताएंगे कि खरमास कब लग रहा है साल 2021 का और खरमास कब तक रहेगा, खरमास के दिनों में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर करेंगे।
हिंदी पंचांग के अनुसार हर माह में सूर्यदेव एक राशि से निकलकर दूसरी राशि में प्रवेश करते हैं। सूर्यदेव का एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करना संक्रांति कहलाता है। हालांकि जब सूर्यदेव धनु और मीन राशि में प्रवेश करते हैं तो खरमास लगता है। चतुर्मास की तरह खरमास में भी कोई मांगलिक यानी शुभ कार्य नहीं किया जाता है। धार्मिक मान्यता है कि जब सूर्यदेव ब्रह्मांड की परिक्रमा करते हैं तो रथ में कार्यरत अश्व थक जाते हैं। उनको विश्राम देने हेतु सूर्यदेव खर को रथ में बांधकर ब्रह्मांड की परिक्रमा करते हैं। खर की गति धीमी होने के चलते किसी तरह एक माह का चक्र पूरा होता है। इसके बाद पुनः अश्वों को बांधकर परिक्रमा की जाती है। इसके लिए हर वर्ष खरमास लगता है। ज्योतिष की माने तो सूर्यदेव के धनु और मीन राशि में प्रवेश से दोनों राशियों के स्वामी बृहस्पति देव का प्रभाव कम या शून्य हो जाता है। इसके चलते खरमास में शुभ कार्य करने की मनाही होती है। चलिए जानते हैं साल 2021 में खरमास कब से शुरू है। तो बता दें कि इस बार सूर्य 16 दिसंबर 2021 से धनु में प्रवेश कर रहे हैं। इस दिन से ही खरमास आरंभ हो जाएगा, जो कि 14 जनवरी 2022 तक रहेगा। इस दिन के बाद पुनः मांगलिक कार्य आरंभ हो जाएंगे। इस एक महीने में मुंडन संस्कार, यज्ञोपवीत संस्कार, नामकरण, गृह प्रवेश, गृह निर्माण, नए व्यापार का आरंभ, वधू प्रवेश, सगाई, विवाह आदि कोई भी कार्य नहीं किया जाता है। इस एक महीने में सूर्य की उपासना करने का विशेष महत्व माना जाता है। खासतौर पर जिनकी कुंडली में सूर्य कमजोर स्थिति में हो, उन्हें खरमास के दौरान सूर्य उपासना अवश्य करनी चाहिए।
खरमास के दौरान तामसिक भोजन ना करें। आसान शब्दों में कहें तो नॉनवेज चीज़ों का सेवन नहीं करना है आपको। ज्योतिष की माने तो खरमास में बेटी या बहू की विदाई नहीं करनी चाहिए। शास्त्र में यह शुभ कार्य निषेध है। पर निंदा और देवी देवताओं के प्रति अप्रिय शब्दों का प्रयोग बिल्कुल ना करें। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.